ए हे हेलो एवरीबॉडी, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द चैनल. आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर कर रहे हैं सेरिबेलम। सेरिबेलम के बारे में जो पहली पहली चीज़ आपको जानी है वो ये है कि ये same side of the body को कंट्रोल करता है, यानी इसका इप्सीलेटरल कंट्रोल है। सेरिबेलम के दो लोब्स होते हैं, दोनों लोब्स में से जो राइट वाला लोब है वो राइट साइड को कंट्रोल करता है और लेफ्ट वाला लोब है वो लेफ्ट साइड को कंट्रोल करता है। ठीक है, ये बड़ा सुंदर सा डायग्राम है जो हमने उठाया विश्राम सिंह में से। अब इसमें आप अच्छे से देख सकते हो, ये mid brain, pons and medulla, and ये सामने की तरफ आपको दिख रहा है सेरिबेलम। सेरिबेलम के अंदर बेसिक जो एक दो टर्मिनोलॉजीज इस डायग्राम में देख के आप समझ सकते हो। यहाँ पे जो खड्डे हैं ना, देखो ये, ये इनको बोलते हैं हम लोग फिशर्स, और ये जो ऐसे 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 प्रोजेक्शंस हैं इनको हम कहते हैं क्या, फोलिया। तो फोलिया एंड फिशर्स का इंट्रोडक्शन हो गया यहाँ पे, और इसके पीछे की तरफ यहाँ पे लाई करती है हमारी fourth ventricle and this is the cerebellum. अब यहाँ पे और भी डायग्राम्स हैं, इनके बारे में हम लोग वीडियो में लेटर ऑन डिस्कस करेंगे। ये सुपीरियर व्यू है सेरिबेलम का और ये एनाटॉमिकल लोब्स को शो किया गया है इस डायग्राम के अंदर। नाउ आपको पता है, क्या आपको पता है कि हाइंड ब्रेन का पार्ट होता है सेरिबेलम? हाँ जी पता है। हाइंड ब्रेन के और क्या क्या पार्ट्स होते हैं जल्दी बोल दो। पॉन्स, मेड्यूला और तीसरा सेरिबेलम है ही। तो इन तीनों पार्ट्स में से, इन तीनों में से सबसे लार्जेस्ट पार्ट जो है वो है हाइंड ब्रेन। अब सॉरी, इनमें सबसे लार्जेस्ट पार्ट सेरिबेलम है, ये तीनों सेरिबेलम के पार्ट्स है ना, तो cerebellum is the largest part of the hind brain. Okay, अब सेरिबेलम की लोकेशन कहां पर सिचुएटेड है, वेरी इंपॉर्टेंट, हमेशा सेरिबेलम उठाते ही सबसे पहले यही सवाल पूछेंगे आपको, कहां सिचुएटेड होता है? पोस्टीरियर क्रेनियल फोसा में, just below the tentorium cerebelli and behind the pons, medulla and the fourth ventricle. तो फिर से रिपीट कर दूं, बताओ, posterior cranial fossa below the tentorium cerebelli and behind the pons, medulla and fourth ventricle. Fourth ventricle किसकी वेंट्रिकल होती है? Ventricle of the hind brain is called fourth ventricle. Okay, that's it. अब इसके कुछ एक्सटर्नल फीचर्स की बात कर ली जाए, ये ओवॉइड शेप का होता है, cerebellum is ovoid in shape and इसके दो सेरिब्रल हेमिस्फेयर्स होते हैं, दो सेरिब्रल हेमिस्फेयर्स होते हैं, वो दोनों कनेक्टेड होते हैं और बीच में, बीच में कंस्ट्रिक्शन होती है, बीच में कंस्ट्रिक्टेड होता है, समझ रहे हो? तो ovoid in shape consist of two cerebral hemisphere which are connected to each other by a narrow median vermis. जिस स्ट्रक्चर से ये कनेक्ट होते हैं उसको हम क्या कहते हैं दोस्तों? उसको हम कहते हैं वर्मिस, या उसको क्या कहते हैं? वर्मिस कहते हैं। सरफेसेस की बात करते हैं एक्सटर्नल फीचर्स में, सरफेस इसके दो है भाई, सुपीरियर और इंफीरियर सरफेस। सुपीरियर सरफेस जो होता है वो स्लाइटली कन्वेक्स होता है और अभी हमने बात करी थी वर्मिस की, जो वर्मिस का सुपीरियर एस्पेक्ट है, superior aspect of the vermis is separated from the inferior surface by a fissure which is called horizontal fissure. यहाँ पे हॉरिजॉन्टल फिशर का काम याद रखना कि ये सुपीरियर और इंफीरियर सरफेस को क्या करता है, सेपरेट करता है। Inferior surface is greatly enlarged and overlies some portion of the vermis. थोड़ा सा पोर्शन ओवरलाई भी करता है वर्मिस का inferior surface. Now between the two cerebral hemisphere हमारे पास फॉक्स सेरिब्री का इंटरवेशन होता है, फॉक्स सेरिब्री। ओ, तो दो सेरिब्रल हेमिस्फीयर के बीच में आप बिटवीन देखोगे तो you will see there is intervention in, uh, sorry there is intervening, यानी मिड लाइन में लाई करता है फॉक्स सेरिबेली। फॉक्स सेरिबेली क्या है? ये एक ड्यूरल फोल्ड है। फॉक्स सेरिबेली क्या है? एक ड्यूरल फोल्ड है। बाकी ड्यूरल फोल्ड्स के नाम मुझे जरा कमेंट सेक्शन में बता दो क्या होते हैं। उसके बाद में आपने एक चीज ऑब्जर्व करी होगी, सेरिबेलम जो है वो posterior aspect of brain stem से कनेक्टेड है। ब्रेन स्टेम लाई कर रहा है और ये सेरिबेलम है, तो ब्रेन स्टेम के पोस्टीरियर एस्पेक्ट से सेरिबेलम कनेक्ट कैसे होता है? By the collection of large bundle of fiber, जिनको हम कहते हैं peduncles, peduncles. Yes, cerebellum posterior aspect of brain stem से कनेक्टेड होता है बाय थ्री पेडेंकल्स। और ये जो पेडेंकल्स हैं कौन कौन से हैं? एक तो है हमारे पास सुपीरियर पेडेंकल, एक है हमारे पास इंफीरियर पेडेंकल, और बीच में है हमारे पास बिच्छू में कौन सा है? मिडल सेरिबेलर पेडेंकल। अब सुपीरियर सेरिबेलर पेडेंकल क्या है? ये मिड ब्रेन से कनेक्ट करता है, मिडल वाला पॉन्स से कनेक्ट करता है सेरिबेलम को, इंफीरियर वाला मिड ब्रेन से कनेक्ट करता है। तो ये तीन सुपीरियर, मिडल और इंफीरियर सेरिबेलर पेडेंकल्स हो गए। अच्छा, इसमें से है ना एक अच्छा क्वेश्चन है, वाइवा में अगर पूछ लिया जाए, इंफीरियर सेरिबेलर पेडेंकल कौन सी क्रेनियल नर्व से रिलेटेड है? That is our hypoglossal nerve. अच्छा, मैं इतनी देर से बोल रहा हूँ पेडेंकल पेडेंकल पेडेंकल, भाई ये पेडेंकल है क्या? पेडेंकल है collection of large bundle of fibers. So what is peduncle? It is the collection of large bundle of fibers. और एक बहुत खास बात इसके बारे में याद रखने लायक कि यहाँ पे सिर्फ व्हाइट मैटर प्रेजेंट होता है, only white matter is present. Okay, तो थ्री पेडेंकल्स हमारे पास होते हैं, we have discussed already, fibres entering and leaving the cerebellum. So अगर पेडेंकल आपको पूछ ले what is peduncle, तो आप बोलोगे peduncles are the collection of the large bundle of fibers which are entering and leaving the cerebellum and connecting the, uh, uh, connecting the cerebellum with the posterior aspect of the brainstem. Okay, that's it. बड़ा easy है, इतना simple सी बात है। Then अच्छा मैं आपको ये दिखा दूं क्या पेडेंकल्स कैसे दिखते हैं, ये कलेक्शन ऑफ नर्व फाइबर्स कैसा होता है, जरा देखिए आप स्लाइड में मैंने नीचे की तरफ डायग्राम्स डाले हैं। ये आपका डायग्राम है, ये है पेडेंकल। अब आप यहाँ पे देख सकते हो, ये, ये, ये जो मैं अभी हाईलाइट करने जा रहा हूँ ये है सुपीरियर पेडेंकल, ठीक है, ये है मिडल पेडेंकल के फाइबर्स, ठीक है, और ये है हमारे पास inferior peduncle, this is inferior peduncle. तो ये पेडेंकल आपने देख लिए, superior, inferior and middle peduncle. Inferior peduncle के कुछ आप फाइबर्स यहाँ पे भी देख सकते हैं, ठीक है। तो तीन पेडेंकल्स हैं जो इस सेरिबेलम को ये ब्रेन स्टेम के डिफरेंट पार्ट से कनेक्ट कर रहे हैं। ये देखो ऑलिव लिखा हुआ है, ऑलिव किसका पार्ट होता है? मेड्यूला का पार्ट होता है, ठीक है। अच्छा, यहीं पे लगे हाथ एक चीज बता दी जाए, पेडेंकल में सिर्फ वाइट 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 फाइबर्स होते हैं, है ना, ग्रे फाइबर्स नहीं होते, मैंने बता दिया, ओनली वाइट मैटर। तो सुपीरियर पेडेंकल जो होता है ये मोस्टली इफरेंट होता है, इंफीरियर पेडेंकल मोस्टली एफरेंट होता है, and middle peduncle is only efferent, ठीक है जी, ओके that's it, ये हो गया हमारे पास। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, अब हम डिस्कस करेंगे इसकी, इसकी, इसकी लोब्स के बारे में। तो एनाटॉमिकली हम लोग सेरिबेलम को तीन लोब्स में डिवाइड करते हैं। भाई देखो, ये जो तीन लोब्स हैं, इनका तीन लोब्स का नाम क्या है? देखो, एक तो है एंटीरियर लोब, एक है मिडल लोब, इसको पोस्टीरियर बोलते हैं लेकिन आप मिडल ही बोलना ज्यादातर, ठीक है। और तीसरा लोब होता है फ्लॉक्यूलो नोड्यूलर लोब। तो ये तीन लोब्स हैं हमारे पास, कौन सी? Anterior, middle and flocculo nodular lobe. अब आप जरा गौर से इस डायग्राम को देखिए, ये जो लोब्स हैं हमारे पास, तो एंटीरियर लोब को मिडल लोब से सेपरेट करने के लिए हमारे पास यहाँ पे है फिशुरा प्राइमा, एक फिशर है जिसको हम कहते हैं फिशुरा प्राइमा। तो ये एंटीरियर लोब को मिडल लोब से अलग करता है। हॉरिजॉन्टल फिशर का तो हमने पहले ही फंक्शन देख लिया था, क्या करता है ये? सुपीरियर और इंफीरियर सरफेस को अलग करता है। फिर उसके बाद में फ्लोक्यूलो नोड्यूलर लोब को मिडल लोब से अलग कौन करता है? तो हमारे पास यहाँ पे होता है पोस्टेरोलेटरल फिशर, या फिर इसको हम लोग यूविलो नोड्यूलर फिशर भी कहते हैं। ये मिडल लोब को और फ्लोक्यूलो नोड्यूलर लोब को अलग करता है, ठीक है। और बीच में, एकदम बीच में ये जीभ जैसी मोटी तगड़ी जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है, इसको हम क्या कहते हैं बताओ, बताओ क्या कहते हैं? मीडियन, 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 क्या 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 बोलो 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 बोलो। अभी थोड़ी देर पहले मैंने बोला था, इसको कहते हैं वर्मिस, इसको कहते हैं वर्मिस, ओके, मीडियल वर्मिस। और मी, इस वर्मिस का एकदम ही जो एकदम एक्सट्रीम वाला पार्ट है, इसको कहते हैं हम लोग लिंगुला, ठीक है। और इधर की तरफ नोड्यूल। अब ये जो सब डिविजन्स हैं इसके, अ, वर्मिस के, इनको हम लोग अभी डिस्कस करेंगे थोड़ी देर में।
अब देखिए जरा morphological sub division of the cerebellum. तो मॉर्फोलॉजिकली अगर हम देखें तो सेरिबेलम को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो पैलियो सेरिबेलम, एक है नियो सेरिबेलम और एक है आर्की सेरिबेलम, ठीक है। सबसे पहले let us discuss about palaeocerebellum. Palaeocerebellum देखो, एक तो एंटीरियर लोब, एक यूवुला और एक पिरामिड ऑफ वर्मिस, इन तीनों को मिला करके, ये तीनों जो डिविजन है इनको मिला के हम पेरियोसेरी, पैलियोसेरिबेलम कहते हैं। क्या? एंटीरियर लोब, यूवुला और पिरामिड ऑफ वर्मिस। इसका फंक्शन क्या है? It facilitate a smooth coordinated voluntary movement. अब ये सब डिवीजन सारे के सारे देखिए, सबसे पहले इधर पार्ट्स ऑफ the vermis में lingula, central lobule, culmen, decussation, folium, then tuber, then pyramis, then uvula, ये वाला पार्ट और एक्सट्रीम नोड्यूल इधर की तरफ, ठीक है। तो यूवुला, ओके, ये यहाँ से वर्ड आया। फिर उसके बाद में देखो एंटीरियर लोब इतनी इतनी हो गई, यहाँ पे दिखाई जा रहा है एंटीरियर लोब, ये वाला पार्ट एंटीरियर लोब का है, then ये वाला पोस्टीरियर लोब का यहाँ तक। तो ये सारी चीजें हमारे पास है, ठीक है। अब इस सब डिवीजन को आप अच्छे से देखिएगा, प्रॉपरली एक बार ऑब्जर्व कर लीजिएगा, फिर आपको आराम से समझ में आ जाएगा कि anterior lobe, uvula plus pyramid of vermis, इसको मिला के हम पैलियो सेरिबेलम कहते हैं, ओके। उसके बाद में नियो सेरिबेलम, नियो सेरिबेलम का छोटी सी बात है, मिडल लोब पूरा except the uvula and pyramid constitute the neocerebellum. Middle lobe पूरा except the uvula and pyramid, ठीक है। मिडिल लोब को हम लोग क्या कहते हैं? Except the uvula and pyramid, neocerebellum. Function क्या है? Performance of the voluntary movement, voluntary movements and maintenance of the muscle tone. और मसल टोन को मेंटेन करते करते it help in the maintenance of the posture. तो नियो नियोसेरिबेलम का काम हो गया maintenance of the posture. Then archicerebellum, archicerebellum, archi नाम भाई ओल्डेस्ट पार्ट है सेरिबेलम का। और ये कैसे बनता है? It is, इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या हैं? एक तो flocculo nodular lobe plus lingula मिला करके इसको हम लोग आर्की सेरिबेलम कहते हैं। Then function क्या है इसका? It assist in maintaining the equilibrium by modifying the muscle tone, okay. Then nuclei of the cerebellum from lateral to medial direction हम बात कर रहे हैं, lateral to medial direction. Nuclei के नाम आपको याद रखने हैं, very important, dentate, emboliform, fastigial and globose nuclei. ये चार न्यूक्लियाई के नाम आपको याद करने हैं, ये लेटरल टू मीडियल डायरेक्शन में है, ओके। उसके बाद अगर हम डिस्कस करने जाएं दोस्तों मीडियन वर्मिस, अब देखो ये जो फ्रॉग बना हुआ है ये क्या है। अब देखो आपको ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, एक इंपॉर्टेंट चीज है ये मीडियन वर्मिस। मीडियन वर्मिस, vermis तो मीडियन ही लाई करती है ना, तो मीडियन वर्मिस जो होता है इसका फंक्शन क्या होता है? ये फ्रॉग बना हुआ है, ये देखो नेक है इसकी, ये सारी चीजें, इससे क्या समझ आता है कि it controls the muscles of the neck, it control the muscle of the neck, shoulder, thorax, abdomen and hips, ठीक है। सो मीडियन वर्मिस क्या करता है, कौन कौन से मसल को कंट्रोल करता है? देखो गर्दन से चालू करो, फ्रॉग की neck, shoulder and thorax and abdomen and then hips, okay. उसके बाद में intermediate portion just lateral to the vermis, lateral to the vermis, यहां पर आपको ये इंटरमीडिएट पोर्शन जो दिखाई दे रहा है, ये पैर दिखाई दे रही है। पैर क्यों दिखाएं? क्योंकि ये फ्रॉग ये शो करना चाहता है कि वर्मिस के जस्ट लेटरल ये जो इंटरमीडिएट एरिया है, it intermediate area है, इंटरमीडिएट पोर्शन है, it controls the muscle of distal part of the limbs, ठीक है। डिस्टल पार्ट में हमारा हैंड आ जाएगा, फुट आ जाएगा, ये सब। उसके बाद में लेटरल पोर्शन, अब इसके अलावा जो जितना भी ये लेटरल पोर्शन बचा है, this lateral portion, ये जो बैठे हुए फ्रॉग हैं ये क्या शो कर रहे हैं? ये शो कर रहे हैं, सोच विचार कर रहे हैं बैठे बैठे यहाँ पे। तो ये शो क्या कर रहे हैं देखिए जरा, इट, अ, जो लेटरल पोर्शन है it helps in the planning and programming of the movement. ये फ्रॉग बैठा बैठा षड्यंत्र रच रहा है यहाँ पे, ठीक है। कैसे? Planning and programming of the movement, और साथ साथ में माथा पकड़ के इसलिए बैठा है क्योंकि अगर कोई मूवमेंट्स में एरर्स हैं उनका करेक्शन भी लेटरल पोर्शन ही करता है। उसके बाद में let's talk about the histological structure of the cerebellum. Histological structure बड़ा सिंपल है, तीन लेयर्स हैं भाई। सबसे पहले cerebellar cortex which is made up of grey matter, cerebellar cortex, और सेरिबेलर कॉर्टेक्स में भी अंदर तीन लेयर्स हैं। तीन लेयर कौन कौन सी हैं जरा गौर से देखो अपनी स्क्रीन पर। तीन लेयर्स कौन सी हैं भाई? एक तो आउटर मॉलिक्यूलर लेयर, एक पर्किंजे सेल लेयर एंड एक है ग्रेन्युलर लेयर। सबसे पहले आउटर मॉलिक्यूलर लेयर की बात करते हैं। आउटर मॉलिक्यूलर लेयर में हमको देखने को मिलेंगी भाई आउटर, बाहर की साइड में स्टेलेट सेल्स और अंदर की साइड में बास्केट सेल्स। उसके बाद में पर्किंजे सेल लेयर है, यहां पर आपको पर्किंजे सेल्स ही देखने को मिलेंगी, गोल्जी सेल्स देखने को मिलेंगी। और यहां पर एक बात दोस्तों याद रखना, यहां पर जो type of neuron, these are neuro, neuron cells, right? तो जो टाइप ऑफ न्यूरॉन यहाँ पे देखने को मिलेगा ना वो होगा गोल्जी टाइप वन। भाई गोल्जी टाइप वन, टाइप टू, ये क्लासिफिकेशन पढ़ा होगा ना। टाइप वन वो वाले होते हैं ना जिनका एक्सॉन बड़ा लंबा होता है, तो एक्सॉन लंबा होगा इन सेल्स का, ठीक है, पर्किंजे सेल्स का एक्सॉन बड़ा लंबा होगा। ग्रेन्युलर लेयर, यहाँ पे बहुत सारी numerous rounded granule cells present होते हैं जिनका बड़े बड़े न्यूक्लियाई होते हैं, ठीक है। अब मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, यहाँ पे आपने कितनी सेल्स देखी है? देखो एक दो तीन चार पांच सेल्स देख ली। इन पांचों में से सिर्फ और सिर्फ ग्रेन्यूल सेल्स का जो फंक्शन है वो एक्साइटेटरी नेचर का है, रेस्ट बाकी जो सेल्स हैं they are inhibitory in nature, okay.
उसके बाद में वाइट मैटर की बात करते हैं, white matter of the cerebellum, इसमें तीन ग्रुप ऑफ फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं, एक तो इंट्रिंसिक फाइबर, एक एफरेंट फाइबर, एक इफरेंट फाइबर। अब देखिए जो इंट्रिंसिक फाइबर है यहाँ पर, इंट्रिंसिक फाइबर है, it doesn't leave the cerebellum. देखो इंट्रिंसिक का मतलब ही हो गया ना, अंदर ही अंदर घोट के मार दो आदमी को, इंट्रिंसिक अंदरूनी बात, भीतरी बात। तो इंट्रिंसिक फाइबर जो होते हैं ये सेरिबेलम को लीव नहीं करते, ये सेरिबेलम के डिफरेंट रीजन्स को कनेक्ट करते हैं, ठीक है। मतलब जैसे फोलियम को, सम फोलियम्स को कलेक्ट करना, फोलियम को वर्मिस से कनेक्ट करना, सेम साइड के फिर अपोजिट साइड से कनेक्ट करना। So intrinsic fibre does not leave the cerebellum, अंदर ही अंदर कनेक्शन करते हैं, डिफरेंट रीजन्स को कनेक्ट करते हैं। और फिर एफरेंट फाइबर्स, एफरेंट फाइबर्स जो है ये एक्चुअली यहाँ पर दो टाइप के होते हैं एफरेंट फाइबर्स, या नाम आप याद रख लेना एक बार, एक तो मॉसी फाइबर और एक क्लाइंबिंग फाइबर, मॉसी और क्लाइंबिंग फाइबर। तो form the afferent fiber form the greater part of the white matter and proceed to the cerebellar cortex, बाहर निकल जाते हैं, एफरेंट बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। और efferent fibers constitute the output of the cerebellum. And यहां पर जो, अ, परकिंजे सेल्स के एक्सॉन्स जो होते हैं यहां पर, अ, वो बनाते हैं इफरेंट फाइबर्स, ठीक है। परकिंजे सेल्स के लंबे एक्सॉन्स होते हैं वो इफरेंट फाइबर्स बनाते हैं, and this constitute the output of the cerebellum, ठीक है। एक्चुअली सॉरी मैंने अभी गलत बोल दिया था ना, एफरेंट लेके आता है, ठीक है, एंड then efferent बाहर निकल जाता है, आउटपुट जो होता है वो इफरेंट से निकलता है। Then हमारे पास तीसरे नंबर पे uh, we have intercerebellar nuclei. जो intercerebellar nuclei है, it consists of the masses of the gray matter embedded in the white matter. So you have to remember this कि what is intercerebellar nuclei. यहाँ पर ग्रे मैटर के मासेस होते हैं जो व्हाइट मैटर के अंदर धसे हुए होते हैं, and these are composed of the aggregation of the gray matter. That's it. Okay. Nuclei के नाम फिर से मैं यही लिख देता हूँ, from lateral to medial direction we have dentate, emboliform, globose and, uh, fastigial, ठीक है। अब देखिए इसमें जो डेंटेट है लार्जेस्ट है, और जो ऊपर वाले तीन है यानी डेंटेट, एम्बोलीफॉर्म एंड ग्लोबोस जो है, it influences the ipsilateral motor activity, and जो फेस्टिजियल है it in, uh, it influences the ipsilateral muscle tone. माफ़ कीजिएगा कुछ, अ, अलग गतिविधियों की वजह से लाइट चली गई एक्चुअली, इसकी वजह से थोड़ा सा भी कैमरा ऑफ हो गया, बट कोई बात नहीं, हम लोग ऐसे कंटिन्यू करते हैं। तो न्यूक्लियस के नाम और फंक्शन आपको एक बार याद रखने हैं। उसके बाद में हम लोग बात करते हैं ग्रे मैटर। अच्छा, ग्रे मैटर क्या होता है? Collection of the cell body, neuroglia and blood vessels. ये, ये जो चीज़ें मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ, these are the most important things which I have collected from the different sources, and ये आपको पता होनी चाहिए। अगर आप वाइवा देने जा रहे हो तो you must know everything about cerebellum which has been written by me in these slides. Okay, so अब ये देखिए, ये हिस्टोलॉजिकल लेयर्स आप यहाँ से देख सकते हो अच्छे से। अब यहाँ पे देखने लायक क्या चीज़, जैसे ये देखो क्लाइंबिंग फाइबर दिख रहा है आपको, क्लाइंबिंग फाइबर कितना बड़ा है, ये देखो क्लाइंब कर रहा है, क्लाइंबिंग फाइबर दिख रहा है, ये देखो यहाँ तक पहुँच गया ऊपर तक, तो ये क्लाइंबिंग फाइबर हो गया। उसके बाद में you can clearly see, uh, there is a cerebellar, this is mossy fibre, this is mossy fibre. See, अब मॉसी फाइबर और क्लाइंबिंग फाइबर में कई बार डिफरेंस पूछ लेते हैं, क्या डिफरेंस होता है? जो क्लाइंबिंग फाइबर्स होते हैं एक्चुअली में they stimulate single Purkinje neuron, and जो मॉसी फाइबर होता है it stimulate several Purkinje neuron. समझ रहे हो? ल-, जो क्लाइंबिंग फाइबर होता है ये ऊपर जाके देखो एकदम प्रॉपर जाके एक सिंगल परकिंजे न्यूरॉन को स्टिमुलेट कर रहा है, ठीक है। और देखो ऊपर वाली लेयर में जाके, और मौसी देखो यहाँ एकदम जल्दी से खत्म हो रहा है, मौसी नेटवर्क बनाती है और मौसी बहुत सारे सेवरल परकिंजे न्यूरॉन्स को स्टिमुलेट करती है by making a network. Okay, तो ये दोनों में डिफरेंसेस हो गए। उसके अलावा आप देखिए ये सेरिब्रल कॉर्टेक्स है, इसके अंदर मॉलिक्यूलर लेयर है, गैंग्लियोनिक लेयर है, उसके बाद में ग्रेन्युलर लेयर है। So these are the thing. यहाँ पे सारी सेल्स आपको दिखने को मिल जाएंगी, सैटेलाइट सेल, ये परकिंजे सेल्स हैं, ये देखो यहाँ पे सारी की सारी लाइन में परकिंजे सेल्स हैं, अ, ग्रेन्यूल सेल्स आपको देखने को मिल जाएंगी। उसके बाद में आप देख सकते हैं, देखो परकिंजे सेल का न्यूरॉन कितना बड़ा होता है, गोल्जी टाइप वन होता है, ठीक है। तो ये परकिंजे सेल्स हैं जिनका न्यूरॉन बहुत ज़्यादा बड़ा है। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी आराम से ग्रेन्यूल सेल्स देखने को मिलेंगी बहुत सारी, ठीक है, बास्केट सेल्स देखने को मिलेंगी, satellite and basket cells. Okay, so that's it. ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद में आर्टीरियल सप्लाई पर आता है फटाफट जल्दी से। आर्टीरियल सप्लाई के अंदर मेन हमारे पास तीन आर्टरीज है, superior cerebellar artery, anterior inferior cerebellar artery और पोस्टीरियर इंफीरियर सेरिबेलर आर्टरी। अब ये जो ऊपर वाली दोनों आर्टरीज हैं ये हैं बेसिलर आर्टरी की ब्रांच। अब सबसे पहले हम बात करते हैं सुपीरियर सेरिबेलर आर्टरी की। ये आपको पूछा जाएगा किसकी ब्रांच है, ये बेसिलर आर्टरी की ब्रांच है। अच्छा, बेसिलर आर्टरी जब आप अपनी बुक में बीडी में देखोगे या फिर दत्ता में या फिर, अ, विश्राम सिंह में, तो आपको अगर आर्टीरियल सप्लाई का डायग्राम अगर वहाँ भी नहीं मिले तो आप नेट पे देखना, जब आर्टीरियल सप्लाई में देखोगे तो बेसिलर आर्टरी, लेकिन मैं ये बोल दे रहा हूँ, अभी मेरे पास डायग्राम नहीं था टू शो you, तो मैं बोल दे रहा हूँ बेसिलर आर्टरी की जो टर्मिनल ब्रांच है वो है पोस्टीरियर सेरिबेलर आर्टरी। एकदम ऐसे ऐसे होता है, इस तरीके से ये ऐसा देखने को मिलेगा, फिर आगे जाके ऐसे बहुत सारी ब्रांचेस होंगी इसकी, फिर उसके बाद में आगे जाके ऐसे टर्मिनल चाहिए, पोस्टीरियर सेरिबेलर आर्टरी बना लेगी, ठीक है। तो posterior cerebellar artery is a terminal branch of the basilar artery.
अब बेसिलर आर्टरी बनी कैसे? तो बेसिलर आर्टरी जो होती है वो बनती है by union of right and left vertebral artery. It is made by the union of right and left vertebral artery at the lower border of the pons. Location याद रख लेना, at the lower border of the pons. और ये फिर बेसिलर आर्टरी बनने के बाद ये बेसिलर ग्रूव में प्रेजेंट होती है, basilar groove of the pons. Now you can clearly see ये जो बेसिलर आर्टरी है, चलो ऐसे बन गई। अब इसकी टर्मिनल ब्रांच मैंने बता दी। अब इसकी और कुछ ब्रांचेस के बारे में जानना हो, जैसे एक पोंटाइन ब्रांच हो गई, labyrinthine artery and then anterior inferior cerebral artery. Anterior inferior तो अलग से लिखी है दी हमने। Then हमारे पास है posterior inferior cerebellar artery. Posterior inferior cerebellar artery जो होती है, it is branch of vertebral artery, it is branch of vertebral artery, direct branch. Okay, venous drainage देखो सारा दो वेन्स में खत्म है, superior cerebellar veins and inferior cerebellar veins, ठीक है। और जब सुपीरियर सेरिबेलर वेन की बात करते हैं तो कहाँ ड्रेन करती है जाके? ये साइनसेस में ड्रेन करती है। कौन से sinus? Straight, transverse and superior petrosal sinus, okay. और इंफीरियर वाली transverse and inferior petrosal sinus में ड्रेन करती है। उसके बाद में कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ सेरिबेलर पेडंकल्स, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पे पेडंकल में असेंट, एफरेंट और इफरेंट ट्रैक्ट्स होते हैं जिनके नाम आपको ध्यान रखने हैं। सुपीरियर सेरिबेलर पेडंकल जो कि सेरिबेलम को मिड ब्रेन से कनेक्ट करता है, उसके एफरेंट ट्रैक्ट कौन से हैं? एक तो एंटीरियर स्पाइनोसेरिबेलर एंड टेक्टोसेरिबेलर। और इफरेंट ट्रैक्ट कौन से हैं? ग्लोब्यूरुब्रल, क्या है ये? ग्लोबोरुब्रल। एक है डेंटेटोथैलेमिक, एक डेंटेटो ओलिवरी, एक फैस्टिजियो रेटिकुलर। उसके बाद में मिडिल सेरिबेलर पेडंकल के एफरेंट ट्रैक में क्या है? पोंटो सेरिबेलर, ठीक है। उसके बाद में इंफीरियर सेरिबेलर पेडंकल जो कि मेडुला ऑब्लांगेटा से कनेक्ट करता है सेरिबेलम को, उसके ट्रैक्ट्स के नाम काफ़ी ज़्यादा हो गए ना, तो ये आपको याद करने। Posterior spinocerebellar, cuneocerebellar, olivocerebellar, parolivocerebellar, reticulocerebellar, vestibulocerebellar, anterior external arcuate fibre, stria medullaris, trigeminocerebellar, fastigio vestibular, cerebello olivary, fastigio tecticular. तो ये एफरेंट डिफरेंट ट्रैक्ट्स के नाम ज़रूर आप रटें। उसके बाद में हिस्टोलॉजिकल स्ट्रक्चर वैसे मैं शो कर सकता था, आ, कर दिया था, बट लाइक अंडर माइक्रोस्कोप कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। Outer molecular layer and inner granular layer and Purkinje cells at the junction, and you can see, you can see ना परकिंजे सेल्स हैं जंक्शन पे, और यूनिफॉर्म स्ट्रक्चर है यहाँ पे, एक इस तरीके की स्ट्रक्चर आपको ये यहाँ पर इस टाइप का ये सब स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा when you will observe under the microscope, right.
उसके बाद में next thing to be considered is this cerebellar syndrome. देखो जब भी सेरिबेलर लीजन्स होते हैं तो उनकी वजह से जो साइंस एंड सिम्टम्स अराइज होते हैं उन सबको मिला के हम लोग सेरिबेलर सिंड्रोम कह देते हैं। और अब अगला पूछेगा आपसे इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, कैरेक्टर्स क्या होंगे। तो पेशेंट में आपको दिखेगा muscular hypotonia, means the loss of the muscle tone. Then you will, uh, you will get to see intention tremors, यानी tremors which will be only during the movements, ठीक है, ऐसे कंपन सी ऐसे। फिर देन उसके बाद में एडियाडोकोकाइनेशिया, एडिया ये, ये क्या लिखा हो, इतना शब्द समझ में नहीं आ रहा, एडिया डेकोकाइनेशिया, एडियाडोकोकाइनेशिया, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, failure to perform the rapid alternate movement, जैसे फ्लेक्शन एक्सटेंशन का मूवमेंट होता है ना, तो वो रैपिड जो अल्टरनेट मूवमेंट्स हैं ये सब पॉसिबल नहीं होंगे, रैपिड अल्टरनेट मूवमेंट्स नहीं होंगे। उसके बाद में स्कैनिंग स्पीच होगी, देखो ये मूवमेंट ऐसे करके दिखाना पड़ता है वाइवा में, ये वाला मूवमेंट नहीं होगा, है ना, रैपिडली। उसके बाद में हमारे पास है निस्टैग्मस, यानी oscillatory movement of the eye ball, ठीक है, स्कैनिंग स्पीच, देन एटैक्सिक या फिर, अ, एटैक्सिया या फिर अनस्टीडी गेट जिसको हम बोलते हैं, यानी disturbance in the voluntary movement. Then उसके बाद में डिसआर्थरिया यानी डिस्टर्बेंस इन द स्पीच। तो ये सारे के सारे कैरेक्टर्स हैं सेरिबेलर सिंड्रोम के। तो आई होप आपको समझ में तो आ ही गया होगा, मतलब ऐसे तो क्या ही है यार, बढ़िया हो गया, बस ये आपको पढ़ना है अच्छे से। नोट्स वगैरह I will try to provide you, और बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye, see ya.